दोस्तों स्वागत करता हूं आपका SHREENIWAS TEA में। जैसा कि ये वीडियो आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये टी टेस्टिंग टर्मिनोलॉजी, ये क्या होता है कि कुछ टी टेस्टिंग जो टर्म होते हैं, जो शब्द होते हैं, उसी का यहाँ पे वर्णन किया गया है, उसी चीज़ को दिखाया गया है। तो जैसे टर्म्स डिस्क्राइबिंग ड्राई लीफ, कुछ जो शब्द हैं जो डिस्क्राइब करते हैं ड्राई लीफ को, यानी कि जो हम पत्ते देखते हैं चाय पत्ती को पैड पे डाल के, जैसे इस तरह। दोस्तों जैसे देखिए हम लोग पैड पे डाल के चाय को देखते हैं तो उसका लुक देखते हैं कैसा है, लुक में वो ब्राउनिश है, ब्लैक है, कैसे दिखने में, अपीयरेंस कैसा है, वो दिखने में दाने का छोटा दाना है, बड़ा दाना है, ये सब हम लोग देखते हैं। तो इस देखने को टर्म को डिस्क्राइब किया जाता है इन कुछ शब्दों से जो हम लोग आज आपको दिखा रहे हैं। तो चलिए वो टी टेस्टिंग शब्द हैं, टर्म है, उसका हमें यूज़ करना चाहिए, उस चीज़ को हम लोग को समझना चाहिए जो कि बहुत ही ज़रूरी। दोस्तों जैसा कि 28 टर्म्स हैं करीबन, तो हम लोग आज 5 टर्म को पढ़ेंगे और जानेंगे उसके बारे में डिटेल्स में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे पहला पॉइंट निकल कर आ रहा है ब्लैक। अब ब्लैक क्या दर्शाता है, क्या शब्द ये जो ब्लैक है जो हमें क्या डिस्क्राइब करता है, इस चीज़ को हम अब समझते हैं। अब ब्लैक अपीयरेंस इज डिज़ायरेबल, जो ब्लैक दाना होता है जब हम लोग ड्राई लीफ को देखते हैं लुक में, वो काफ़ी ही काफ़ी आकर्षक होता है, दिखने में अच्छा लगता है। जैसे कि अगर मैं आपको अभी बताऊं ब्लैक लुक, तो दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हैं, ये देखिए ये ब्राउन कलर में लग रहा होगा और ये ब्लैक, देखिए अगर लुक में आप देखें तो ये ब्लैक ज़्यादा बेहतर दिख रहा होगा। तो इसी चीज़ को वो टर्म जो है, वो शब्द ब्लैक वो दर्शा रहा है। तो देखिए लुक में ये ब्लैकिश ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा है, आकर्षक दिख रहा है, ये थोड़ा ब्राउनिश थोड़ा कम अच्छा दिख रहा है। अब आगे बढ़ते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब black appearance is desirable. Black appearance क्या होता है, आकर्षक होता है दिखने में, और प्रेफरेबली विद ब्लूम, मतलब ये दर्शाता है ब्लूम को, ठीक है, यानी कि गुड मैन्युफैक्चर को दर्शाता है कि चाय की सॉर्टिंग और मैन्युफैक्चरिंग अच्छे तरीके से हुई है। अब क्या है, this term is used with orthodox और रोटर वेन मैन्युफैक्चर। ये जो टर्म है, ये जो ब्लैक शब्द है, ये यूज़ हुआ है ऑर्थोडॉक्स कैटेगरी के लिए। ऑर्थोडॉक्स जो चाय होती है, लंबे लीफ वाले बड़े पत्ते जो, उसके लिए। और रोटर वेन मशीन होता है जिसमें चाय की कटिंग शॉर्टिंग वगैरह होती है, तो उस चीज़ को ये दर्शा रहा है। तो पहला पॉइंट हमारा खत्म हुआ दोस्तों। अब सेकंड में आते हैं हम लोग ब्लैकिश। ब्लैकिश क्या है, this is a satisfactory appearance for CTC and LTP manufacture teas and denotes careful sorting. ये ब्लैकिश जो वर्ड है, जो शब्द है, ये ये दर्शा रहा है, ये बहुत ही संतोषजनक अपीयरेंस देता है सीटीसी का। जब हम लोग पैड पे डाल के लुक देखते हैं चाय का तो काफ़ी आकर्षक, काफ़ी बढ़िया दिखता है। और ये यही दर्शाता है कि इसकी शॉर्टिंग जो शॉर्टिंग जो हुई है केयरफुल तरीके से हुई है और अच्छे से हुई है, निगरानी में हुई है। तो अब नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं हम लोग, bloom, a sign of good manufacture and sorting. ये भी इस चीज़ को दर्शाता है ये सब कि मैन्युफैक्चरिंग जो हुई है, चाय का जो निर्माण हुआ है वो काफ़ी बेहतर तरीके से हुआ है और उसकी सॉर्टिंग जो हुई है वो अच्छे तरीके से, चुनिंदा तरीके से हुई है। अब देखिए, where the reduction of leaf has mainly taken place.
before firing. जहाँ पे पत्तों की कमी फायरिंग के पहले ही हो जाती। फायरिंग इन द सेंस किसको बोला गया है, जो फायरिंग वर्ड है, जो लीफ होते हैं ग्रीन लीफ, जब उनसे नमी को निकाल लिया जाता है, ग्रीन लीफ से मॉइस्चर को निकाल लिया जाता है, उसके बाद क्या उसको फायरिंग किया जाता है, ठीक है। तो फायरिंग करने के बाद क्या होता है, उसमें पत्तों में एक ब्लैक और ब्राउनिश कलर आ जाता है, पत्ता जो है एक कड़ापन आ जाता है उसमें और एक सॉफ्टनेस भी आता है। तो इस चीज़ को फायरिंग से दर्शाया गया है। और यहाँ पे यही चीज़ बताने की कोशिश की जा रही है कि ये जो रिडक्शन ऑफ लीफ पहले ही हो जाता है। पहले क्या किया जाता है, जो ग्रीन लीफ पत्ते हैं उसमें से जो अच्छी क्वालिटी के पत्ते हैं उसको चुना जाता है और जो थोड़ी ख़राब होती है वो सॉर्ट की जाती है, वो हटा दी जाती है, ठीक है। उसके बाद है a sheen which has not been removed by over handling और ओवर शॉर्टिंग। एक जो चाय में चमक होती है पत्तों में, मतलब जब सी टी सी ऑर्थोडॉक्स चाय का जब निर्माण हो जाता है, जब बनकर आ जाती है, तो उसमें जो शाइनिंग होती है, जो चमक होती है, वो रहती है। ये ब्लूम का मकसद वही बता रहा है कि उसमें पत्ती में एक चमक आपको दिखेगी, एक शाइनिंग दिखेगी, लुक अच्छा दिखेगा, अपीयरेंस उसका बढ़िया लगेगा, वो रिमूव नहीं होती। ओवर शॉर्टिंग भी अगर कर दी जाए, ओवर हैंडलिंग का प्रोसेस भी किया जाए, तो वो जो चमक है बरकरार रहती है, वो मिस नहीं होती है। अब नेक्स्ट पॉइंट में जाते हैं, बोल्ड। बोल्ड शब्द क्या दर्शा रहा है? Particles of leaf which are too large for the particular grade. जैसे पकड़ लीजिए एक पर्टिकुलर कोई ग्रेड है सीटीसी का, समझ लीजिए बीपी मैं पकड़ता हूँ, तो बीपी अभी क्या हुआ, कभी-कभी क्या होता है कि मैन्युफैक्चरिंग जब होती है मशीन में तो बीपी वगैरह, बीपी का एक स्टैंडर्ड अपना एक साइज़ होता है, ठीक है। पकड़ लो बीपी का ये स्टैंडर्ड एक साइज़ हो रहा है, ठीक है। तो अब उसमें मैन्युफैक्चरिंग के समय कभी इतना छोटा हो जा रहा है, कभी इतना बड़ा हो जा रहा है, कभी और छोटा और थोड़ा बड़ा, कभी इससे भी बड़ा, इतना बड़ा आ जा रहा है, ऐसा होता है। तो इसको क्या बोलते हैं, ये बोल्ड कैटेगरी बोलते हैं, मतलब छोटा बड़ा छोटा बड़ा ऐसा कुछ होता है, जिसकी वजह से ये टर्म का बोल्ड शब्द का यूज़ हुआ है। तो इस चीज़ को ये दर्शा रहा है दोस्तों। अभी नेक्स्ट पॉइंट पे हम लोग जाते हैं ब्राउन। ब्राउन क्या है? ब्राउन, अब ब्राउन अपीयरेंस, जो ब्राउन लुक है पत्तों का, चाय का, चाय पत्ती का, with CTC and LTP manufacture normally reflects too hard treatment of the leaf. ये क्या होता है, ये मैन्युफैक्चरिंग एक्चुअली डिफेक्ट को बोला गया है। इसमें क्या होता है, ज़्यादा टू हार्ड मतलब ट्रीटमेंट जो होता है लीफ का, मतलब कि जो मशीन जो रोलिंग होती है पत्तों की मशीनों में जब चाय बनती है तो उसके दौरान अगर ज़्यादा हार्ड तरीके से उसकी प्रोसेसिंग हो रही, हो रही है, मशीन पुरानी हो गई या कुछ उसमें डिफेक्ट है, तो उसके कारण क्या होगा, चाय की जो पत्ती है उसका कलर कुछ ज़्यादा ही ब्राउनिश हो जाता है। थोड़ा ब्राउनिश होने से कोई फ़र्क नहीं होता, ज़्यादा ब्राउन हो जाता है। तो इसी टर्म को, इस शब्द को यहाँ ये बता रहा है। तो चलिए अब लास्ट यही था आज का, यहीं ख़त्म करते हैं दोस्तों, और बाकी के जो बचे हुए शब्द हैं, जो टर्म है, वो हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। दोस्तों जैसा कि जानकारी के लिए आपको बता दूं, हमारा next tea training and development programme 18 और 19 दिसंबर को होने जा रहा है। आप लोग ज़रूर इसे ज्वाइन करें और इन सब नई नई चीज़ों को ज़रूर सीखें। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, नमस्कार।